नमस्कार प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सभी लोग स्वागत आपका हमारे युट चैनल एंजी इस्ट्यूडी इस्ट्यूडियों में आज हम सुरू करेंगे बहुत चेक्टर क्लास 10 का एक्सराइस 2.2 की जो सुनने कहें वो ग्याद करना और उनकी बिच्ट में क्या विले पहरा पॉसर है निम्द दीधात बहुपदों के सुनने ज्याद केजिए और सुननकों तथा गुणांकों के संबंद की सत्ता की राज केजिए यानिकि यह हमारा एक ऑलिनोमिल दे रखा एक बहुपद दे रखा है और इसके पहले हमें सुनने क्यातने रूट्स ज्यातने वैलू क्यातनी है और उसके बाब में इनको वैरिफाई करना है कि क्या वो रूट्स जो हमने वैलू मिकानी है क्या वो सही है या नहीं है तो चलिए देखते हैं सबसे पहले हम इसके फैक्टर करेंगे फैक्टर करना आपको आता ही हुगा माइनस एक का मंडिप्राई जब ट्रिकर आप क्या कििया चाहित ओर 15य म्मतिप्लाई करें लिखे और मगर्जक्र अगर माइनस करें तो टू आए ठीक है यह तो इह आपका एकस कायर माइनस 4x- माइनस माइनस प्लस हो जागा तो 2x एकस कब्डी को नहीं होना है माइनस एक ठीक है अब यहां से इन दोरों में कॉमन लिए आए तो देखिए आपको नजर आ रहा हुगा हुगा, कि X जिकाल नीकाल है, अब क्या अच्छाए यहां है, एकस भचेगा, माइनस एकस देशन कलिए तो खाली 4 बचेगा, ठीक है, अब इन तोनों में 2 और 8 में पहले तो पिलस नजर आ रहा है, यहां फ्लस है तो पिलस ही लेंगे, अकर माइन सब्सक्राइब अब 2 और 8 जो है 2 की टेबल में आते हैं इसलिए 2 कॉमन ले लेंके तो 2 आ गया आपका तो 2 से डिवाइब लगा है अब यह जो है जब एकस माइनस 4 एकस प्लस टू का मान सुन है तब एकस माइनस 4 एकस टू जीरो होगा तथा फ्लस टू इकस टू जीरो होगा यानी एकस प्लस टू फूर आएगा इस तो तथा एकस प्लस टू माइनस कर 3 ठीक है यानि कि यह तो दू बेल्वबा करें इसका नम दे रह committed one और इसका नाम देख रहती के च्टा looking की कि यह मर्जी है कि आसको इसको करने बइता है। इसको हम बानते हैं। अब यह कि आप इनके मान अगए। आप तो दूअ किक पिछ एक प्छा., तो आप दूटा की जांच कि लिए बताइब की लिए कि लिए Let up सॉने को कि दुटा के वारे में यह ख़िए। कि याज के लिए हमें क्या करना पड़ेगा सबस्तर पहले मूरों का योखफल लेना पड़ेगा मूरों का पहले समीकर लिख लेते हैं x-2x-8 कि एककर जो जीरू ले लेते हैं तो यहां पर जब ए है वह 8 है यानि यह ठीक है और यह ठीक है अब यहां से मूलों का सब्सक्राइब हर चीक है यहां से मूलों का योखफल लेकाने मूलों का कि योखफल वो होता है आपका minus 3 upon 1 ठीक है? यानि alpha plus beta बड़ावर होता है minus का b upon 1 alpha क्या है आपका? 4 है plus beta क्या है? minus का 2 है equals to b क्या है? b आपका minus का 2 है और a 1 है तो देखिए 4 में से 2 है तो 2 है क्या? equals to जो है और यह minus minus plus हो जागा तो यह आपका 2 तो यह वेरिफाई हो गया है अब करते हैं मूलों का गुड़नफल मूलों का गुड़नफल होता है C upon A ठीक है एलपा और बीटा का गुड़न कर रहे हैं तो C upon A आना चाहिए ठीक है तो यहां पर एलपा कितना है तो यह वेरिफाई हो गया है वहारी जो मान निकल के आ है वहारी रूट्स निकल के आ है वह सही है तो आप इस तरह की से आगे की कोशन भी कर सकते हैं आज की लिए एतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और हमारे चैनल की बने रहे हैं आज की लिए इतना ही मिलते हैं नेशन वीडियो में तब तक तक तुम्हें धनल बात